हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम नीलोफर है दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ जो कि current affairs से रिलेटेड है, जिसमें हम लोग जो भी arvind kejriwal जी ने 10 पॉइंट्स विंटर एक्शन प्लान निकाला है Delhi का pollution को फाइट करने के लिए, उस 10 पॉइंट्स को हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सबके लिए। हमारे चैनल proxygyan ने एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया है, जो भी आपके एग्ज़ाम रिलेटेड क्वारीज हैं आप उनको दूर कर सकते हैं वन ऑन वन काउंसलिंग के द्वारा। बहुत ही रीज़नेबल प्राइस पे काउंसलिंग सेशन है, तो इस सेशन को ज़रूर बुक कीजिएगा, आपको इससे ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। और जानकारी जानने के लिए हमारी वेबसाइट proxygyan डॉट कॉम को आप विजिट कर सकते हैं। और हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं। तो चलिए आज का लेक्चर हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो रिसेंटली न्यूज़ में आया है कि arvind kejriwal जी जो है वो 10 point winter action plan release कर चुके हैं, जो कि Delhi का pollution है उसको फाइट करने के लिए, जो कि विंटर सीजन में और ज़्यादा खतरनाक होने वाला है। तो Monday Delhi chief minister Arvind Kejriwal release 10 point winter action plan for the national capital. आज ही इन्होंने रिलीज़ किया है। He said that the plan will help combat air pollution in Delhi, जो कि हमारे Delhi में air pollution होता है उसको लड़ने में काम आएगा, which deteriorates during the winter season due to the number of factors. Winter season में ये pollution और ज़्यादा हो जाता है कई सारे factors से, जैसे stubble burning हो गया, फार्मर्स जो भी नियर states वहाँ के, पंजाब हो गया, कई सारे states सराउंडिंग Delhi के होते हैं, वो लोग stubble burning करते हैं विंटर में भी, तो उसके कारण भी Delhi में pollution ज़्यादा हो जाता है। तो इसको हम लोग कैसे कम करें, इन 10 पॉइंट्स में ये सारा कुछ इन्होंने डिस्कस करके इन 10 पॉइंटर्स को बनाया है। तो चलिए देखते हैं 10 पॉइंटर्स क्या हैं और इसमें क्या-क्या इन्होंने एक्शन प्लान्स डाले हैं। तो Aam Aadmi Party chief added that he has been requesting the central government and neighboring states, but no step has been taken to stop stubble burning and other things which have adverse impact on the national capital's air quality. तो arvind kejriwal central government से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि pollution का जो भी Delhi में इंक्रीज हो रहा है उसका कुछ करें, but no steps have been taken further. So उन्होंने क्या किया है कि जो भी उनके, उनके उनके हाथ में ही जो भी है उन्होंने 10 एक्शन प्लान जो है लॉन्च किया है, जो कि Delhi में फॉलो किया जाएगा। Here are the 10 points listed by Kejriwal. एक एक स्टार्ट करके एक एक को हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। To check the pollution levels in detail Delhi during winters. पहला स्टेप है, uh, पहला पॉइंट है stubble burning. Stubble burning को कैसे स्टॉप करें? We have prepared a decomposer इस सोल्यूशन। वो कह रहे हैं कि उन्होंने एक डीकम्पोजर प्रिपेयर किया है with the help of Pusa institute. Pusa institute से टाई अप करके उन्होंने एक डिकम्पोजर प्रिपेयर किया है जो कि stubble burning करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। The solution once sprayed on the crop residue, जो भी stubble burning होती क्या है, पहले तो stubble burning होती है जो हमारे क्रॉप्स हम हार्वेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद जो भी वेस्ट बचता है उसको जलाने के लिए बोलते हैं stubble burning, राइट। तो उसको हमें जलाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। अगर हम एक सॉल्यूशन को उस रेसिड्यू पर, उस वेस्ट मटेरियल पर डाल देते हैं तो वो, वो खुद से ही डिकम्पोज हो जाता है और उसे बर्न करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इन्होंने एक, अ, डिकम्पोजर ये सॉल्यूशन प्रिपेयर किया है with the help of Pusa institute. So Delhi government has been spraying it for free और ये फ्रीली इसको स्प्रे कर रहे हैं। Punjab and other states too can do the same, और जो भी stubble burning के स्टेट्स होते हैं वो लोग भी इसे यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया फर्स्ट पॉइंट जो कि stubble burning को कम्प्लीटली रोक सकता है। सेकेंड पॉइंट है anti dust campaign to be strengthen. जो भी एंटी डस्ट कैंपेन है, जो, अ, डस्ट को फैलने से रोकना या फिर इंडस्ट्रीज़ में जो भी, अ, डिफरेंट टाइप्स ऑफ pollution फैलते हैं उसको रोकना, एंटी डस्ट कैंपेन चला रहे हैं। We have formed 75 teams which will survey the entire national capital and impose heavy penalty on those who are found violating the government's dust pollution norms. तो Delhi गवर्नमेंट ने 75 टीम्स को फॉर्म किया है जो कि सर्वे करेंगे पूरे कैपिटल सिटी में और देखेंगे कि किसी भी, अ, कोई भी अगर इस एंटी डस्ट कैंपेन के, अ, ख़िलाफ़ या फिर इस रूल को वायलेट कर रहे हैं तो उनको पेनाल्टी भरनी पड़ेगी और कई तरह के लीगल एक्शंस भी उनको फेस करने पड़ेंगे। थर्ड पॉइंट है stopping the burning of garbage. जो भी गार्बेज होता है उसको बर्न करना भी स्टॉप करना है। अ, जैसे गार्बेज में कई तरह के, अ, डिकम्पोजर्स होते हैं, अ, प्लास्टिक भी होता है कहीं ज़्यादा उसमें, तो अगर उसको ज़्यादा बर्न करेंगे तो हमारे, अ, ग्रीन हाउस गैसेस जो हैं वो बढ़ जाएँगी और हमारे, अ, एनवायरनमेंट को तकलीफ़ होगी और ओजोन लेयर को भी कई ज़्यादा इफेक्ट पड़ सकता है। तो हमारे ब-, बर्निंग ऑफ गार्बेज को हमें रोकना है। 250 teams have been formed for this. Delhi government ने 250 टीम्स को इसके लिए फॉर्म किया है, पर्टिकुलरली इसी, अ, बर्निंग ऑफ गार्बेज इसी के लिए काम करने के लिए 250 टीम्स को इन्होंने फॉर्म किया है। बैन ऑन फायर क्रैकर्स, जो भी, अ, फायर क्रैकर्स होते हैं, पटाखे होते हैं, उनको बैन कर दिया गया है कि कम्प्लीटली फायर क्रैकर्स कहीं भी नहीं जलेंगे। और फिफ्थ पॉइंट है इंस्टॉलेशन ऑफ स्मोक टावर्स। जो भी स्मोक टावर्स होते हैं उनको इंस्टॉल किया गया है। These towers have shown good so far and they will continue to analyse results before taking a call to install more such structures. Smoke towers पहले से ही, अ, इंस्टॉल किए गए हैं और उनसे कई ज़्यादा अच्छा रिजल्ट भी मिला है, तो अगर ज़रूरत पड़ती है तो इसको हम और ज़्यादा इंस्टॉल कर सकते हैं, ऐसा Delhi गवर्नमेंट ने कहा है। सिक्स्थ पॉइंट है monitoring of pollution hotspot using app. तो एक ऐप उन्होंने, अ, लॉन्च किया था जिससे pollution जो है, pollution हॉटस्पॉट्स मतलब जहाँ जो एरियाज़ में pollution ज़्यादा होता है उसको हम pollution हॉटस्पॉट्स बोलते हैं, अ, उसको वो मॉनिटर करता है या फिर उसको वो आइडेंटिफाई करता है। अ, इस ऐप की मदद भी ये लोग लेंगे।
उसके बाद है seventh point, green war rooms are being strengthened. Kejriwal said that the Delhi government has hired 50 environment engineers. Green war rooms जो है उनको भी स्ट्रेंथन किया गया है, उनको और ज़्यादा कंस्ट्रक्ट किया गया है। और केजरीवाल जी ने कहा है कि Delhi गवर्नमेंट ने 50 गवर्नमेंट इंजीनियर्स को पर्टिकुलरली इस काम के लिए हायर किया है। तो एट्थ पॉइंट है the green Delhi app is being constantly monitored. जो ग्रीन Delhi ऐप है जो कि प्रमोट करेगा Delhi में pollution कम करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ उगाने के लिए और ऑक्सीजन को उन पेड़ों के द्वारा ऑक्सीजन लेने के लिए, अच्छा एनवायरनमेंट क्लियर करने के लिए Delhi का ग्रीन Delhi ऐप, इसको कॉन्स्टेंटली मॉनिटर किया जा रहा है, इसको स्क्रूटिनाइज किया जा रहा है। Public is also encourage to use it and lodge complaints of any violation said Kejriwal. तो पब्लिक भी, पब्लिक को भी इनकरेज किया जा रहा है कि आप भी इस ऐप को यूज़ कीजिए और उसमें आप अगर आप कहीं भी देखते हैं कि इसका वायलेशन हो रहा है तो उसको, उसमें आप लोग कंप्लेंट्स डाल सकते हैं और उस उसके द्वारा इनको पता चलता है और वो एक्शन उसमें से ले सकते हैं। तो एट्थ पॉइंट ये हुआ। उसके बाद है ninth point, eco waste park. This is the first such park being constructed in the country said Kejriwal. 20 acres of land has been allotted for the project. Eco waste park एक ऐसा फर्स्ट पार्क है हमारे इंडिया में जिसमें एको वेस्ट जो है हम लोग इकट्ठा करेंगे। 20 एकर्स लैंड जो है इसमें अलॉट किए गए हैं जिसमें एको वेस्ट पार्क जो है कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। उसके बाद वेहिकुलर pollution, टेंथ पॉइंट जो है वेहिकुलर pollution है, जो भी व्हीकल्स के द्वारा pollution होता है। अगर ट्रैफिक अगर जम जाती है तो गाड़ी ऑन होने के कारण भी कई ज़्यादा pollution निकलता है। तो AAP chief said that steps are being taken to minimise traffic jams to reduce the emission caused by cars and other vehicles. अगर ट्रैफिक जाम ज़्यादा हो रहा है तो उससे भी pollution फैलता है क्योंकि गाड़ियाँ जो है ज़्यादा देर तक ऑन रहेंगी और उनसे pollution जो है, जो भी हज़ार्डियस पार्टिकल्स के जो भी एमिशन होता है उससे pollution में बढ़ने के कई ज़्यादा चांसेस हैं। तो इसको मिनिमाइज़ करने का स्टेप लोग ये स्टेप Delhi गवर्नमेंट लेने वाली है। The chief minister said that the 64 congestion points have been identified across Delhi and steps will be taken to control traffic and resultant pollution here. तो 64 ऐसे पॉइंट्स को आइडेंटिफाई किया गया है जहां पर ट्रैफिक जो है ज़्यादा जमती है, उसको आइडेंटिफाई किया गया है और उसको कैसे हम लोग डिस्पोज करें और उससे कंट्रोल कैसे करें ट्रैफिक, उससे भी जो है स्टेप्स लेने वाले हैं। तो we have also intensified checking for pollution under control certificates and are cracking down on diesel vehicles older than 10 years, Kejriwal added. So Kejriwal ji ने कहा है कि pollution अंडर कंट्रोल जो भी सर्टिफिकेट होती है हमें हमारी गाड़ी के लिए बनाना पड़ता है, इससे भी चेक किया जा रहा है क्योंकि जो भी टेन ईयर्स से ज़्यादा तक ज़्यादा ओल्ड जो भी गाड़ियाँ होती हैं डीजल की, उनको भी ये लोग ट्रैक करने वाले हैं और उसको कब्ज़े में लेने वाले हैं।
Delhi was the most polluted capital city in the world in 2020 for the third consecutive year. तो 2020 में Delhi जो है मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी घोषित किया गया है for the third consecutive year, मतलब 3 साल से चला आ रहा है मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी, तो ये बहुत ही, अ, चिंताजनक बात है। According to a report by Swiss group that ranked cities based on their air quality measured in terms of the levels of ultrafine particulate matter that can enter the organs and cause lasting damage. तो pollution बढ़ने के कारण जो है हमारे बॉडी में भी जो, अ, बहुत ही नुकसान हो सकता है, स्पेशली उनको जो आस्थमा से और different types of respiratory problem से सफ़र हो रहे हैं उनके लिए कई ज़्यादा, अ, नुकसान हो सकता है। तो Delhi जो है मोस्ट पोल्यूटेड सिटी है 2020 में for the third consecutive year according to a report released by Swiss group. The World Air Quality Report 2020 by IQ Air that was released globally in March this year showed that Delhi recorded an annual average PM 2.5 concentration. तो world, अ, air quality report release होती है जिससे हमें एयर क्वालिटी इंडेक्स पता चलता है, अ, किसी भी प्लेस का। उन्होंने कहा है कि मार्च में इसी ईयर 2020 में, अ, 2020 में, अ, Delhi recorded an annual average PM of 2.5 concentration of 84.1 UG per metre cube. तो ये कई ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन इन्होंने, अ, देखा है और इससे जो है एयर क्वालिटी में, अ, कई ज़्यादा, अ, बैड इफेक्ट हो, हो, होता है। Delhi was also ranked the 10th most populate, uh, polluted of the 50 cities from where data was analyzed. तो Delhi was also ranked 10th most polluted. तो 50 सिटीज़ में अगर हम बात करें तो उसमें 10th जो है Delhi का प्लेस आता है। तो इसे हम बोल सकते हैं कि Delhi जो है कई ज़्यादा pollution, अ, में आगे बढ़ चुका है किसी, अ, कई तरह के रीज़न से। Steps taken by Delhi so far, क्या-क्या स्टेप्स Delhi ने लिए हैं इसको कम करने के लिए। 2 coal fired thermal power plants have been shut down. अ, जो भी, अ, थर्मल पावर प्लांट्स होते हैं कोल के उनको शट किया गया है 2, अ, क्योंकि उससे भी कई ज़्यादा pollution फैलता है। 100% conversion of industries to PNG, industries को कम्प्लीटली पीएनजी में कन्वर्ट करना, अ, कन्वर्ट किया है। और tree transplant, transplantation policy was brought in by the Delhi government to reduce the number of trees being cut for construction projects. So trees transplantation policy निकाली है इन्होंने, जिसमें जो है Delhi गवर्नमेंट, अ, ट्री कटिंग जो भी डिफॉरेस्टेशन होता है उसको कम किया है। अम, किसी भी कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स के लिए जो भी हम लोग साइट को क्लियर करते हैं ट्रीज कट करके, उसको इन्होंने कंप्लीट किया है ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी के द्वारा। Green Delhi app is operational where people can lodge their complain. Green Delhi app जैसे हमने, अ, पॉइंटर्स में पढ़ा था, ग्रीन Delhi ऐप जो है, अ, जहाँ पर लोग, अ, कई भी तरह की वायलेशन अगर देखते हैं तो वहाँ पर वो जाकर कंप्लेंट्स लॉन्च कर सकते हैं। Green war room has been made where the pollution levels in Delhi is being constantly monitored. Green war room भी बनाया गया है, उसको भी स्ट्रेंथन किया जा रहा है, जहाँ pollution लेवल्स जो है Delhi में क-, हर जगह जिस पे हम लोग कॉन्स्टेंटली मॉनिटर कर सकते हैं, अगर बढ़ जाता है तो उस पर हम लोग एक्शन भी ले सकते हैं।
Graded response action plan जो है उसको भी इम्प्लीमेंट किया गया है, जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन पर इसको इम्प्लीमेंट किया गया है, जहाँ हम लोग एनवायरनमेंट को कैसे प्रोटेक्ट करें और pollution को कैसे कम करें और कई तरह के टर्म्स एंड कंडीशंस हम लोग ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान्स में देखेंगे और इसको भी Delhi ने इफेक्टिवली इम्प्लीमेंट किया है। Electric vehicle policy was implemented in the city. जो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है उसको भी इनकरेज किया गया है कि पब्लिक को ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आप लोग यूज़ करें, उसमें डीजल पेट्रोल कुछ नहीं लगता, बस बैटरी को चार्ज करना होता है। इससे pollution में कई ज़्यादा गिरावट हम लोग देख सकते हैं। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी भी इफेक्टिवली इसमें सिटी में Delhi capital में इम्प्लीमेंट किया गया है। तो आज के लिए इतना ही। हमने आज टेन पॉइंटर्स जो है मेनली केजरीवाल जी ने जो निकाले हैं उनको आज हमने डिटेल से पढ़ा है। इसमें कई सारा जो है एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है current affairs, तो आजकल बहुत ही ज़्यादा पूछ रहे हैं किसी भी एग्ज़ाम में। I hope आपको आज का लेक्चर इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगले लेक्चर में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ फिर से मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।